125 में फाइंड आउट कर रहे हो तो नो डाउट शाइन से बेहतरीन लुक वाले ऑप्शंस जैसे कि ये रही हमारी यहाँ पे SP available है, साथ ही साथ इवन ग्लैमर भी इससे ज्यादा बेटर लुक प्रोवाइड करवाती है। बट जब बात आती है 100 cc की,
तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हो आज हम फिर से आए हो शिव ऑटो पे, जो कि बेस्ड है सूरत गुजरात में। तो अगर आप यहाँ सूरत गुजरात में आसपास कहीं पे रहते हो, सूरत के आसपास, तो आपको इस शोरूम की जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये बाय the way मेरे हिसाब से सबसे बेहतरीन प्लेस है to buy any company's bike, और वो भी काफ़ी किफ़ायती दाम में। तो अगर आप सूरत में कहीं पे रहते हो तो ज़रूर से एक बार इस शोरूम पे विजिट कर लीजिएगा किसी भी बाइक को परचेस करने से पहले।
तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार तहे दिल से स्वागत है आपके अपने YouTube channel SPTalks में, और मैं हूं आप सभी का होस्ट sahil. तो जैसे कि आप देख रहे हो आज हमारे पास पीछे खड़ी हुई है यहाँ पे स्प्लेंडर प्लस और इस तरफ है होंडा शाइन, जो कि अपने अपने सेगमेंट में टॉप सेलिंग बाइक्स में से एक है। और बाय the way हम अभी आए हुए हैं शिव ऑटो पे, जिसके बारे में जो पूरी डिटेल है और यहाँ पे आप बाइक किस तरीके से परचेस कर सकते हो वो सारी ही डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां पे जरूर से एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। और हाँ, यहाँ पे आपको बाइक ही नहीं इसके साथ भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग ऑफर्स भी मिलते हैं, जो कि मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो इस वीडियो को एंड तक से जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट गवाए आज के वीडियो में इन दोनों ही बाइक के अपने अपने सेगमेंट के यानी कि 100 cc की किंग और 125 cc की किंग बाइक की कंपैरिजन करके जानते हैं कि which one is the better for you. तो let's get started. तो जैसे कि आप देख रहे हो, आपको दिख रहा है हम किस तरीके से वीडियो बना रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें इन दोनों बाइक के लुक्स के बारे में, तो वो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो। तो यहाँ पे बात आ जाती है कि कौन सी बाइक लुक वाइज ज्यादा अच्छी लगती है। तो भाई यहाँ पे प्रीटी श्योर मैं एक बात कह सकता हूँ कि अगर आप 125 में फाइंड आउट कर रहे हो तो नो डाउट शाइन से बेहतरीन लुक वाले ऑप्शंस जैसे कि ये रही हमारी यहाँ पे SP available है, साथ ही साथ इवन ग्लैमर भी इससे ज्यादा बेटर लुक प्रोवाइड करवाती है। बट जब बात आती है 100 cc की, तो इस बाइक के लुक का भाई कोई भी मुकाबला नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो एक ये कलर आता है उसमें, साथ ही साथ ये दोनों कलर भी आप यहाँ पे देख सकते हो। और उसमें एक स्पेशल एडिशन वेरिएंट जो कि आता है ऑल ब्लैक, उसका वीडियो भी अपलोड हो चुका है, जो कि दिखने में काफी ज्यादा शानदार है। और स्पेशली स्प्लेंडर जो है ना भाई साहब, वो लोगों को ज्यादातर पसंद भी इसलिए है कि इसमें आप किसी भी तरीके का मॉडिफिकेशन करवा लीजिए, ये बाइक आपको हर एक तरीके से काफी ज्यादा बेटर लुक प्रोवाइड करवाने वाली है इन कंपेयर टू शाइन। अगर हम बात करें यहाँ पे शाइन के और इस बाइक के लुक के ही रियल लाइफ चॉइस के बारे में, तो भाई मैं बोलता हूँ कि लुक की चॉइस आपके ऊपर है। अगर आप ज्यादा बजट खर्च कर सकते हो then आपके लिए शाइन काफी ज्यादा बेहतरीन ऑप्शन हो जाता है इन कंपेयर टू स्प्लेंडर, क्योंकि उसमें इंजन भी बड़ा मिलता है, बॉडी भी बड़ा है और साथ ही साथ पावर भी उसमें इन कंपेयर टू जो स्प्लेंडर है उससे काफी ज्यादा बेहतरीन मिल जाता है। तो ये तो हो गई लुक्स वाइज, जो कि आपकी पर्सनल चॉइस पे ज्यादा डिपेंड करता है। आप इन दोनों ही बाइक के एक बार लुक ओवरव्यू मैं आपको दिखा देता हूं।
आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की है शाइन, और इसमें भी पूरा ही एनालॉग आपको जो है कंसोल प्रोवाइड कर दिया जाता है, और सेम साइज स्प्लेंडर में भी आपको पूरा का पूरा एनालॉग कंसोल प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो स्प्लेंडर का भी इस कलर का आप लोग देख सकते हो। तो ये तो हो गई इन दोनों बाइक की लुक वाइज बात। अब हम आ जाते हैं बिल्ड क्वालिटी के ऊपर। तो भाई स्पेशली अगर हम स्प्लेंडर की ही बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो वहां पे मुझे नहीं लगता कि वहां पे मुझे आपको कुछ ज्यादा कहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ज्यादातर जो भी पार्ट स्प्लेंडर में यूज हुए हैं ना, सभी के सभी मेटल में ही यूज किए जाते हैं, सिवाय ये जो साइड गार्ड है यही सिर्फ आपको जो है प्लास्टिक में प्रोवाइड कर दिया जाता है। बाकी सारी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हो मेटल में और काफी स्ट्रॉन्गेस्ट बिल्ड क्वालिटी के साथ। इसकी स्विचेस की भी अगर हम बात करें तो आप आवाज भी सुन सकते हो, काफी स्ट्रॉन्गेस्ट बिल्ड क्वालिटी के साथ प्रोवाइड कर दी जाती है। इवन हम अगर बात करें इसके टेल लैम्प सेक्शन की, तो हाँ ये एक दिक्कत है कि स्प्लेंडर में थोड़े थोड़े टाइम बाद आवाज करने लग जाता है, बट ये फिलहाल काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है। जबकि अगर हम चलते हैं यहाँ पे शाइन के ऊपर, तो शाइन में आप देख सकते हो कि ये टैंक हो गया, सिर्फ यही पार्ट आपको मेटल में मिलेगा, बाकी यहाँ पे फाइबर है, यहाँ पे फाइबर है, चेन स्पोकर भी इवन आपको फाइबर में प्रोवाइड कर दिया जाता है। But no doubt safety wise यहाँ पे आपको इंजन कवर प्रोवाइड कर दिया जाता है, जो कि स्प्लेंडर से काफी ज्यादा बेटर बनाता है। बट अगर हम एक rough and tough build quality की ही बात कर रहे हैं लॉन्ग टाइम यूजेस के बाद भी, then I prefer Splendor 1, क्योंकि स्प्लेंडर ज्यादा बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी आपके लिए लेके आ जाती है। तो इस कंपैरिजन में हम बहुत ज्यादा अंदर तक नहीं घुसेंगे। अभी मैं आपको दिखा देता हूं कि दोनों की सीटिंग क्वालिटी किस तरीके की है। अब देखिए, जो शाइन है वो 125 सीसी बाइक है, इसका टैंक भी स्प्लेंडर के मुकाबले काफी ज्यादा बड़ा है, तो इसमें सिटिंग पोस्चर आपको स्प्लेंडर से काफी हद तक बेहतरीन मिल जाएगा। साथ ही साथ इसकी जो आप हैंडल रीच देखेंगे तो फिर जो इसकी पोजीशन है बैठने के लिए वो भी स्प्लेंडर से काफी ज्यादा बेहतरीन आपको मिल जाती है। यानी कि अगर आप लॉन्ग राइड के लिए या तो फिर सिटी में डेली ही 70 to 80 kilometre ride करने वाले हो तो वहां पे स्प्लेंडर के मुकाबले आपको जो शाइन है वो काफी ज्यादा कंफर्टेबल राइड प्रोवाइड करवाने वाली है। जबकि स्प्लेंडर की ही अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो इसकी सीट नो डाउट अपने सेगमेंट वाइज काफी अच्छी है, बट ये एक पतला सा सीट है, जबकि आप शाइन की सीटिंग देख सकते हो। इस वजह से यहाँ पे अगर आप डेली 40 to 50 kilometre ride करोगे ना तो आपको बैक पेन किया तो फिर बाकी सारी प्रॉब्लम्स आना स्टार्ट हो जाएगा। अब सारे मैटर्स को छोड़ते हुए हम चले जाते हैं डायरेक्टली सीधे सीधे तौर पे किस तरीके से किस मामलों में इन दोनों में से कौन सी बाइक आपके लिए ज्यादा बेटर साबित होने वाली है। तो अगर भाई सीधी सी बात है, आपका बजट अलाउ करता है तो सीधे तौर पे शाइन काफी ज्यादा बेहतरीन बाइक है, क्योंकि वहां पे आपको एक बड़ा लुक मिल जाता है, एक पावरफुल इंजन प्रोवाइड कर दिया जाता है और स्प्लेंडर के मुकाबले काफी हद तक कंफर्टेबल राइड भी प्रोवाइड कर दी जाती है। और अगर आप फाइंड आउट कर रहे हो एक ऐसी बाइक जो कि आप 10 साल तक ही क्यों ना चला लो, उसका लुक एकदम रिफ्रेश रहे, साथ ही साथ बिल्ड क्वालिटी वाइज काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो in compare to Shine then Splendor plus. और अगर आप माइलेज भी फाइंड आउट कर रहे हो तो स्प्लेंडर आपके लिए काफी ज्यादा शानदार बाइक हो जाती है। बाकी तो मेरी आपसे पर्सनल सजेशन है। और हाँ, एक चीज मैं आपको बताना भूल गया कि दोनों ही बाइक की जो ब्रेकिंग है ना वो डिसेंट से अपने सेगमेंट वाइज, वहां पे कोई वाव फैक्टर नहीं है। शाइन में भी ओके ओके सी ब्रेकिंग पावर आपको देखने को मिल जाती है। तो मैं तो सीधे तौर पे यहाँ पे ज्यादा डिटेल में ना जाते हुए आपको क्लियर कर देता हूँ कि अगर आपका बजट अलाउ करे तो शाइन ज्यादा बेटर है in compare to Splendor plus. But अगर आप एक मॉडिफिकेशन लवर हो तो वहां पे आपके लिए स्प्लेंडर काफी ज्यादा बेहतरीन ऑप्शन हो जाती है। अब आपको क्या करना है ना, अगर आप सूरत गुजरात में कहीं पर रहते हो डायरेक्टली ही यहाँ पे शिव ऑटो पे आ जाना है। यहाँ पे आपको ये दोनों ही बाइक लाइव देखने को मिल जाएगी, जहां पे आप इन दोनों ही बाइक को एक बार देखिए, रियल लाइफ एक्सपीरियंस लीजिए, उसी के बाद डिसाइड कीजिए कि यहाँ पे इन दोनों में से आपके लिए कौन सी बाइक ज्यादा बेहतर रहती है। ऑल ओवर दोनों ही बाइक अपने अपने सेगमेंट वाइज काफी ज्यादा बेस्ट है और अपने अपने सेगमेंट में टॉप सेलिंग भी है। तो आपको जो ये शिव है उसका जो एड्रेस है और जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। एक बार इन दोनों ही बाइक को चलाइए और बाद में देखिए कि आपके लिए कौन सी ज्यादा बेटर है। और अगर आप मुझे ही पूछते हो कि भाई आप कौन सी प्रीफर करोगे, तो भाई according to my ride and my body I go with the Shine, क्योंकि उसकी जो सीटिंग पोस्चर है वो काफी ज्यादा बड़ी है, जो कि आपको लॉन्ग राइडिंग के वक्त काफी ज्यादा इजी रहेगी। साथ ही साथ मुझे थोड़ी पावरफुल बाइक भी चाहिए जो कि 100 सीसी से ज्यादा पावरफुल हो, तो भी उसी वजह से भी मैं शाइन पे जाता हूँ। तो बस दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। I hope that कि आपको वीडियो पसंद आई हो। तो ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करना ना भूले। So thank you friends for watching this video till to the end.
तो अगर आप शिव ऑटो में से बाइक परचेस करते हो या तो फिर अगर नहीं भी करते तो आपको इनका एक ऐप है प्ले स्टोर में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से या तो फिर प्ले स्टोर में सर्च करके आप इनका एक ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, जहाँ पे आप उसे लाइक टिकटॉक जैसा यूज़ कर सकते हो। बाकी टिकटॉक के अलावा भी वहाँ पे आप अगर चाहे तो ऑडियो कॉल, वीडियो कॉल भी कर सकते हो, साथ ही साथ इंटरेस्टिंग वीडियोस और फोटोज़ भी देख सकते हो। तो अगर आपने शिव ऑटो में से बाइक परचेस की है तो उस ऐप के ऑफर सेक्शन में जाके आप वहाँ पे देख पाओगे, आप अपनी बाइक की तीन फ्री सर्विसेज के लिए वहाँ से ही अप्लाई कर पाओगे।
तो आपको बाइक के साथ इस तरीके का एक ब्लैक कार्ड प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिसके ऊपर आप देख सकते हो शिव ऑटो लिखा हुआ है। तो अब इस कार्ड का फ़ायदा ये है कि आपने अगर मान लीजिए वहाँ से बाइक परचेस की और दूसरा कोई बंदा आपके थ्रू शोरूम पे आके बाइक परचेस करेगा और आप वहाँ पे जाके ये कार्ड दिखाओगे तो आपको 500 रुपये कैशबैक मिलने वाला है। वो कैशबैक आप वहाँ से कैश में भी ले सकते हो या तो फिर अगर चाहे तो वहाँ से आप अपने बैंक में ट्रांसफ़र भी करवा सकते हो। और साथ ही साथ 3 सर्विसेज इस कार्ड पे भी आपको बिल्कुल ही फ्री मिलने वाली है ना। बहुत इंटरेस्टिंग ऑफर, तो मस्ट विजिट शिव ऑटो।